Dosto Aaj Ki Is Video में हम बात करेंगे सहज जन सेवा केंद्र के लिए साल 2023 में आप कैसे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और साथ ही सहज जन सेवा केंद्र का आईडी और पासवर्ड आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं। क्योंकि सहज जन सेवा केंद्र का आईडी अगर आप ले लेते हैं तो सैकड़ों सर्विस का लाभ आप अपने कस्टमर तक पहुंचाकर महीने का आप अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं। क्योंकि सहज जन सेवा केंद्र में गवर्नमेंट द्वारा जितने भी योजनाएं चलाई जाती है और साथ ही जितने भी जैसे टिकट बुकिंग का काम हुआ, पैन कार्ड बनाना हुआ, इस जो भी काम होता है ऑनलाइन से जुड़ा उस पर अच्छा खासा कमीशन आपको दी जाती है। जो जितना वर्क करेंगे उतना अच्छा आप कमाई कर सकते हैं। खास बात ये होता है कि सहज जन सेवा केंद्र लेने के लिए आपको किसी भी प्रकार के जो पैसा है किसी को देने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके लिए आईडी लेने के लिए इनके वैलेट में आपको पैसा डालने की आवश्यकता होती है। क्योंकि काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि इसके लिए फ्री में रजिस्ट्रेशन होता, तो फ्री में रजिस्ट्रेशन नहीं होता है। इसके लिए पैसा कोई आपसे नहीं मांगेगा, लेकिन वो पैसा आपको वैलेट में रिचार्ज करवाएगा। इसकी कंप्लीट प्रोसेस समझाएंगे कि सहज जन सेवा केंद्र अगर आप लेंगे तो किस किस प्रकार के काम आपको दी जाएगी, साथ ही इसमें कितना पैसा आपको लग सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे, जिसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में लाइव दिखाई जाएगी। आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि इस वीडियो को अंत तक देखिए ताकि पूरी जानकारी समझ में आ पाए। वीडियो अगर आपको पसंद आता हो तो लाइक जरूर कर दे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले जितने भी वीडियो की नोटिफिकेशन होगी वो आपको मिल पाएगी। चलते हैं अपने स्क्रीन पर और सारी जानकारी आपको डिटेल में समझाते हैं सहज जन सेवा केंद्र के लिए कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
सहज जन सेवा केंद्र खोलने के लिए सबसे पहले आपको आना होगा online update S T M dot in के ऑफिशियल Website पे। इस Website पे आने के बाद एक ऑप्शन आपको सर्च का मिलता है, आपको इस सर्च बॉक्स में सर्च करना है सहज जन सेवा केंद्र लिखकर आप सर्च करेंगे। आपके सामने ये आर्टिकल आएगा Sahaj Jan Seva Kendra Registration 2023। आप इस आर्टिकल को क्लिक करेंगे जिसमें सारी जानकारी आपको समझाई गई जिसको आप समझ सकते हैं। जैसे sahaj jan seva kendra kya hai, इससे क्या बेनिफिट मिलेगा, और हमने आपको बताया था कि सहज जन सेवा केंद्र अगर आप खोलते हैं तो किस किस प्रकार की आपको सर्विस दी जाएगी, जिसका पूरा लिस्ट तैयार की गई है। जैसे इतने सारे सर्विस है जिसका बेनिफिट आप अपने कस्टमर को दे सकते हैं और हर सर्विस के लिए एक अच्छा अमाउंट कमीशन के तौर पर रखा जाता है, जिससे आप महीने के हज़ारों रुपये बड़े आराम से कमा सकते हैं। इसके लिए रजिस्ट्रेशन फ़ी क्या लगती है तो आपको बता दें, इसके लिए रजिस्ट्रेशन फ़ी एक भी रुपया नहीं लगता है। लेकिन ध्यान रखें इसके लिए जो आईडी आपको अप्रूव होती है उस वैलेट में आपको पैसा रखना पड़ता है, यानी वैलेट में आपको रिचार्ज करना पड़ेगा, तब आपका जो सहज जन सेवा केंद्र की आईडी है वो आपका अप्रूवल किया जाता है। विशेष जानकारी के लिए टोल फ्री नंबर दी गई जिस पर आप कॉल करके भी जानकारी को ले सकते हैं।
नीचे आएंगे, डायरेक्ट आपको लिंक मिलता है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन का, जिस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे भी ऊपर में देखेंगे एक ऑप्शन रजिस्ट्रेशन का मिलेगा, जिस पर क्लिक करेंगे और एक ऑप्शन मिलता है न्यू रजिस्ट्रेशन, जिस पर आप क्लिक करेंगे तो ये पेज आपके सामने खुलकर आएगा, जहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलता है। आप यहाँ पर सहज मित्र के लिए रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन को चुनेंगे और यहाँ पर इंडिविजुअल ही रहने देना है। आप यहाँ पर देखेंगे आपका जो एरिया आता है जहाँ पर ये सहज जन सेवा केंद्र खोलना चाहते हैं वह ग्रामीण क्षेत्र से आता है या शहरी से आता है। शहरी से आता है तो अर्बन चुने, ग्रामीण से आता है तो रूरल को आप सेलेक्ट करेंगे। साथ ही यहाँ पर देखेंगे दो नंबर आपसे मांगी जाती है, जो कि पीएम डिस्ट्रीब्यूटर आईडी अगर आपके पास है तो डाल सकते हैं। उसके अलावा सहज मित्र आईडी अगर आप रेफरेंस के तौर पर किसी के लेकर आप डालना चाहे तो डाल सकते हैं, अन्यथा ये दोनों डिटेल को छोड़ेंगे। एक ऑप्शन आपको नीचे में मिलता है कंटिन्यू का, जिस पर आपको क्लिक करना है तो देखेंगे कुछ डिटेल और खुलकर आएगा, जहां पर सबसे पहला काम करना है आपको एक मोबाइल नंबर डालना है और एक ऑप्शन मिलता है वेरीफाई मोबाइल नंबर, जिस पर क्लिक करेंगे आपके नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी डालने के बाद कंटिन्यू वाले विकल्प पर आपको क्लिक करना है तो इस प्रकार आपका जो नंबर है वो सक्सेसफुल वेरीफाई होता है। जो देखेंगे इस प्रकार ग्रीन टिक आएगा। सेम उसी अकॉर्डिंग आपको ईमेल आईडी को डालना है और इसको भी आपको वेरीफाई करना है। उसके बाद अगर आपका व्हाट्सअप नंबर यही है तो सिंपली इस पर आप क्लिक कर देंगे तो ये ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर व्हाट्सअप नंबर कोई और है आप चाहे तो उसको आप दे सकते हैं। नीचे आना है, यहाँ पे आपको अपना पैन कार्ड को अपलोड करना है। इस प्रकार आपका डाटा फैच होता है और ऑटोमेटिक पैन के अकॉर्डिंग आपका जो डिटेल है वो खुलकर आ जाता है। अब यहाँ पर आप जो भी टाइटल लगाते हैं, मिस्टर एम आर एस मिसेज जो भी है, जैसे अपने जेंडर के अकॉर्डिंग इसको चुनेंगे, आपका डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। आप अपना जेंडर को यहाँ से चुनेंगे। आपकी शादी हो चुकी है तो मैरिड करें, अन्यथा अनमैरिड या सिंगल आप कर सकते हैं, सिंगल है तो। उसके बाद नेशनलिटी आपका आएगा, एक ऑप्शन मिलता है सेवन कंटिन्यू का, जिस पर क्लिक करना है, जहाँ पर आपसे सेलेक्ट बोला जाता है करना है एड्रेस प्रूफ के लिए आप क्या देना चाहते हैं, आधार कार्ड या आप चाहे तो driving licence, passport, voter ID card, आप कुछ भी दे सकते हैं। जो भी आप डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करेंगे उस डॉक्यूमेंट को पहले अपलोड करना है और जहाँ भी आपका डॉक्यूमेंट होगा ब्राउज फाइल पे क्लिक करेंगे, इस प्रकार डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करेंगे और एक ऑप्शन अपलोड का मिलता है जिस पे क्लिक करेंगे आपका डिटेल ऑटोमेटिक ये फैच कर लेता है। आप सिंपली नीचे आएंगे, यहाँ पर आपका जो भी ब्लॉक होगा ब्लॉक को आपको चुनना है। ध्यान रखें जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं वो डॉक्यूमेंट आपका एकदम फ्रेश होनी चाहिए, जिससे आपकी सारी डिटेल ये ऑटोमेटिक फैच कर सके। यहाँ पर देखेंगे आपको लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड आपको सेलेक्ट करना होता है, जिसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। एक ऑप्शन नीचे में मिलता है गेट करेंट लोकेशन, यानी आप जहाँ से आवेदन कर रहे हैं आप चाह रहे हैं कि वो लोकेशन ऑटोमेटिक फैच कर ले, तो डायरेक्ट आप इस पर क्लिक करेंगे।
ये ऑटोमेटिक आपकी जहाँ आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ का डिटेल ले लेगा। यहाँ पर आपको अलाउ कर देनी है। तो देखेंगे लैटिट्यूड और लैंगिट्यूड आपका ऑटोमेटिक आ जाएगा। एक ऑप्शन मिलता है रिव्यू एंड सबमिट का, जिस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस प्रकार वेरीफाई your registration का विकल्प मिलता है, जिसमें आपके सारी जानकारी अंकित होती है। जो अभी आपने फिलअप किया है सारा जानकारी देखेंगे। कोई डिटेल एडिट करना तो एडिट करेंगे, अन्यथा एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, जिस पर क्लिक करेंगे। इस प्रकार देखेंगे कंग्रेचुलेसन, आपका जो रजिस्ट्रेशन है सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है और आपको एक सहज मित्र आईडी है जो आपको देखने को मिलता है। इसको नोट डाउन करके आपको रख लेना है, क्योंकि इसका जो टीम होता है जो आपको तीन से लेकर दस दिनों के भीतर ही आपसे कांटेक्ट करती है और आपको इस आईडी को अप्रूवल कराने की सारी प्रोसेस को बताती है। यहाँ पर टोल फ्री नंबर भी दी गई है, आप चाहे तो इस पर भी कॉल करके इसकी जानकारी ले सकते हैं। अब आइए जानते हैं कैसे इसका रजिस्ट्रेशन स्टेटस देखने के लिए यहीं पे जब जहाँ से आप रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई करते हैं वहीं पे देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है रजिस्ट्रेशन स्टेटस का, जिस पर आप क्लिक करेंगे और जो अभी आपको आईडी मिला है, जो अभी हमने आपको बताया नोट डाउन करें, उसको डालकर सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे आपका आईडी जो है यहाँ से अप्रूव किया गया है। लेकिन आपका जब तक वहाँ के अधिकारी इसको अप्रूव नहीं करता, जब तक आपको आगे की प्रोसेस नहीं कंप्लीट होता, यहाँ पर सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। उसके बाद इनकी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी और आपका आईडी अप्रूव करेगी। उसके बाद लॉगिन करने के लिए लॉगिन का विकल्प मिलता है, जिस पर क्लिक करेंगे। जो आपको आईडी और पासवर्ड उपलब्ध कराई जाएगी उस यूजर आईडी और पासवर्ड को डालेंगे। एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, जिस पे क्लिक करेंगे। लॉगिन करने के बाद इस प्रकार देखेंगे आपके सामने जितने भी सर्विस होंगे सभी का नाम देखने को मिलेगा, जिसमें बैंकिंग, साथ ही government service, insurance, bill, e learning जैसे काफ़ी सारे सर्विस है जिसका भी आपको बेनिफिट लेना है और जिनका भी लाभ अपने कस्टमर को देना है, सिंपली उस पर क्लिक करके उन सर्विस का लाभ आप उनको पहुंचा सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे आपको दो वैलेट मिलता है, एक आपका वैलेट होता है और एक आप जो रिचार्ज इसका करते हैं वो आपको देखने को मिलता है, जहाँ से आप जो भी सर्विस के लिए लाभ देंगे उसका पेमेंट आप यहीं से करेंगे और आपका कमीशन भी यहीं पर आएगा। आने वाले दिन में हम इस पर अलग-अलग वीडियो आपको बनाएंगे कि इसके लिए कैसे आप सर्विस का उपयोग कर सकते हैं। तो इस प्रकार बड़े ही आसानी से सहज जन सेवा केंद्र के लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और साथ ही इसके तहत जो उपलब्ध सर्विस है जिसका लाभ आप अपने कस्टमर तक उपलब्ध करा सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा सहज जन सेवा केंद्र के लिए आप कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद सहज जन सेवा केंद्र के जो भी टीम होंगे वो आपसे कॉल करेंगे। कॉल करने के बाद आपको बताई जाएगी कि अगर आपको आईडी अप्रूवल करवानी है तो इसके लिए आपको वैलेट में रिचार्ज करनी होगी, क्योंकि इसके लिए किसी को हैंड में पैसा नहीं देना, किसी को हाथ में पैसा नहीं देना। ये जो पैसा होती है आपके उसी आईडी में रिचार्ज करनी पड़ती है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे व्यक्ति होते हैं जो इनका आईडी ले लेते हैं लेकिन वो काम नहीं करते हैं। तो अब आप इसका आईडी लेना चाहते हैं तो आप इसके वैलेट में कुछ पैसे जो होते हैं करीब चार हज़ार पाँच हज़ार अलग अलग स्टेट के लिए होते हैं, वो आपको डालने होंगे और वो पैसा आपको जो है उस सर्विस को जब आप यूज करेंगे तो उसमें आपको काटेंगे जाएंगे और उसके लिए जो पैसा आपका कमीशन होगा वो कमीशन भी आपको बनेगा, जिसके कंप्लीट प्रोसेस हमने आपको दिखाया। फिर भी कोई डाउट कन्फ्यूजन है कमेंट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं साल 2023 में सीएससी सेंटर खोलना तो उसके लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वो वीडियो आपको यहाँ पे मिल रहा होगा, क्लिक करके देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।